हेलो दोस्तों, आज 7 अगस्त और 7 अगस्त की करंट अफेयर के जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं आज हम उनके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। इसकी पीडीएफ आपको Telegram channel city current affair पर मिल जाएगी। और कल संडे है, संडे में हम क्या करेंगे, संडे में हम टेस्ट लेने वाले हैं जो वीक की करंट अफेयर है। तो अगर आप उसका टेस्ट देना चाहते हो तो आप Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हो, इसी पर ही टेस्ट होने वाला है। और जो टेस्ट है वो सुबह को स्टार्ट हो जाएगा और जो टेस्ट का जो रिजल्ट है वो, वो शाम को आपको टेलीग्राम पर ही मिल जाएगा। साथ ही साथ में जो बच्चे इसमें टॉप करेंगे उनका जो नाम है वो यूट्यूब पर भी आएगा। उनका नाम कहाँ पर आएगा? उनका नाम आएगा यूट्यूब पर। जो यूट्यूब की कम्युनिटी है उसमें उनका नाम भी आएगा। तो चलिए आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए, हिरोशिमा दिवस कब मनाया जाता है? तो हिरोशिमा दिवस मनाया जाता है 6 अगस्त को। और हिरोशिमा क्या है? हिरोशिमा एक जापान का शहर है। और 6 अगस्त को क्या हुआ था? 6 अगस्त 1945 को अमेरिका के द्वारा हिरोशिमा पर एक परमाणु बम गिराया गया था। और उसके बाद जो है जापान को काफ़ी मात्रा में हानि हुई थी और वहाँ पर बहुत सारे लोग मारे गए थे। तो इस तरह की बाद में घटना ना हो, इसी की वजह से ही हिरोशिमा दिवस मनाया जाता है। और जो और जो अमेरिका है, अमेरिका ने 6 अगस्त 1945 को जापान के हिरोशिमा पर परमाणु बम गिराया था। और उस परमाणु बम का क्या नाम था? उस परमाणु बम का नाम था लिटिल बॉय। और इसके 3 दिन बाद यानी 9 अगस्त को, 9 अगस्त 1945 को अमेरिका ने फिर से जापान पर एक और परमाणु बम गिराया। और वह कहाँ पर गिराया? वो गिराया नागासाकी पर। नागासाकी पर जो जापान का एक दूसरा शहर है, तो उसमें भी काफ़ी ज़्यादा लोगों की जान गई। चलिए जापान के बारे में जान लेते हैं। यहाँ की राजधानी है टोक्यो और यहाँ की मुद्रा है जापानी येन। और यहाँ के प्रधानमंत्री कौन है? योशिहिदे सुगा। अगर हम अमेरिका की बात करें तो इसकी राजधानी है वाशिंगटन डीसी और यहाँ की मुद्रा है अमेरिकी डॉलर और यहाँ के राष्ट्रपति हैं जो बिडेन। अगर हम अमेरिका की हाल ही की घटनाओं की बात करें तो आप यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट नियुक्तियाँ हैं आप उनको देख सकते हो। जैसे जो नीरा टंडन है, ये कौन बनी है? ये वरिष्ठ सलाहकार बनी है व्हाइट हाउस में। और बाकी की जो जानकारी है आप इनको भी पढ़ सकते हो। भारत के पहले स्वदेशी विमान वाहक विक्रांत को भारतीय नौसेना में कब शामिल किया जाएगा? तो ये जो विक्रांत है आप यहाँ पर इमेज में भी देख सकते हो, यह है विक्रांत और यह भारत के द्वारा बनाया गया है और यह भारत के द्वारा बनाया गया पहला विमान वाहक है। यानी यह क्या है? यह एक एयरक्राफ्ट है, एयरक्राफ्ट, एयरक्राफ्ट कैरियर।
कैरियर का मतलब क्या होता है? कैरियर का मतलब होता है ले जाने वाला। तो यह क्या कर सकता है? यह अपने साथ यहाँ पर बहुत सारे विमानों को एक साथ ले जा सकता है। और यह भारत के द्वारा बनाया गया अपना पहला विमान वाहक है। और क्वेश्चन यह है कि इसको भारतीय नौसेना में कब शामिल किया जाएगा? तो इसको भारतीय नौसेना में 2022 में शामिल किया जाएगा। हाल ही में क्या हुआ है? हाल ही में इसकी टेस्टिंग की गई है और इसी की वजह से ये चर्चा में है। अगर हम बात करें कि इसको किस कंपनी के द्वारा बनाया गया है तो इसको बनाया गया है कोचीन शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा। चलिए भारतीय नौसेना की बात कर लेते हैं। इसकी स्थापना 26 जनवरी 1950 को हुई थी और वर्तमान में जो इसके प्रमुख हैं वो कौन है? करमवीर सिंह। कौन सा देश संशोधनों के बाद अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन फ्रेमवर्क समझौते पर हस्ताक्षर करने वाला पांचवा देश बना है? तो आप यहाँ पर देखिए इंटरनेशनल सोलर अलायंस, तो इसी को हम हिंदी में बोलते हैं अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन। तो इसमें कौन सा देश शामिल हुआ है और वह पांचवा देश बन गया है? तो इसमें हाल ही में जर्मनी शामिल हुआ है। अगर हम पहले देश की बात करें तो इसमें पहला शामिल होने वाला देश कौन सा है? डेनमार्क। और यहाँ पर देखो एक शब्द लिखा है संशोधन, तो इसके बारे में समझ लेते हैं इसका आखिरकार मतलब क्या है। देखो ये जो I S A है इसकी स्थापना 2015 में हुई थी, 2015 में। और इसकी स्थापना कहाँ पर की गई थी? इसकी स्थापना पेरिस में की गई थी, पेरिस फ्रांस के अंदर। और अगर हम इसके मुख्यालय की बात करें तो इसका मुख्यालय गुरुग्राम, गुरुग्राम हरियाणा में स्थित है। और जब इसकी स्थापना 2015 में की गई थी तो यह निश्चय किया गया था कि इसमें कौन-कौन से देश शामिल हो सकते हैं। जैसे कि इसमें वही देश शामिल हो सकते हैं जो इस तरह के पैनल के द्वारा, जो ये पैनल हैं इनसे बिजली बना सकते हैं, यानी जो सौर ऊर्जा का उत्पादन कर सकते हैं, तो इसमें केवल वही देश शामिल हो सकते हैं। तो अगर हम बात करें कि ऐसे कौन-कौन से देश हैं जहाँ पर सूर्य की डायरेक्ट किरणें पड़ती हैं, तो इसमें वो सभी देश आते हैं जो साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण और जो साढ़े तेईस डिग्री उत्तर के बीच में पड़ते हैं। तो इन दो रेखाओं के बीच में जितने भी देश पड़ते हैं उन पर सूर्य की सीधी किरणें पड़ती हैं। लेकिन शुरू शुरू में तो ये था कि केवल इसमें ये सभी देश ही शामिल हो सकते हैं, लेकिन कुछ समय बाद इसमें ये नियम लाया गया कि इसमें ये जो बाहर वाले देश हैं जो यहाँ पर पड़ते हैं और जो यहाँ पर पड़ते हैं वो भी इसमें शामिल हो सकते हैं। तो इनमें शामिल होने वाला पांचवा देश कौन बना है? जर्मनी।
चलिए हम इसके बारे में जान लेते हैं इंटरनेशनल सोलर अलायंस के बारे में। तो इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना 30 नवंबर 2015 में हुई थी और इसका मुख्यालय गुरुग्राम हरियाणा के अंदर है और इसके महानिदेशक कौन है? अजय माथुर। चलिए जर्मनी के बारे में भी जान लेते हैं। इसकी राजधानी क्या है? बर्लिन और यहाँ की मुद्रा है यूरो। प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार, तो प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार कौन है? प्रोफेसर के विजय राघवन। तो इनके द्वारा क्या किया गया है? इन्होंने एक भट्टी का उद्घाटन किया है और भट्टी का नाम क्या है? भट्टी का नाम है विकेंद्रीकृत जैव चिकित्सा अपशिष्ट भट्टी। तो आप इसका जो डायग्राम है आप इसको यहाँ पर देख सकते हो। ये है विकेंद्रीकृत जैव चिकित्सा अपशिष्ट भट्टी। तो इसका उद्घाटन इन्होंने किस राज्य में किया है? तो इसका उद्घाटन बिहार राज्य में किया गया है। और इसका कार्य क्या है? इसका कार्य है कि जो चिकित्सा के बाद जो भी बेकार कचरा उत्पन्न होता है उसको यह नष्ट कर देगी। और अगर हम इसकी क्षमता की बात करें तो इसकी क्षमता है यह 50 किलोग्राम बायोमेडिकल कचरे को प्रति घंटे में नष्ट कर सकती है। और ये जो भट्टी है यह किस कंपनी के द्वारा बनाई गई है? यह गणेश इंजीनियरिंग वर्क्स के द्वारा यह बनाई गई है। चलिए बिहार के बारे में जान लेते हैं। इसकी राजधानी क्या है? बिहार की राजधानी है पटना और यहाँ के मुख्यमंत्री हैं नीतीश कुमार और यहाँ के राज्यपाल कौन है? फागू चौहान। मंत्रिमंडल ने समग्र शिक्षा योजना या समग्र शिक्षा स्कीम को कितने वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया है? तो जो केंद्रीय मंत्रिमंडल है उसके द्वारा समग्र शिक्षा योजना को पाँच वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया है। अब यह योजना 2026 तक लागू रहेगी। और ये जो समग्र शिक्षा योजना होती है यह किसके लिए होती है? यह स्कूली बच्चों के लिए होती है जो विद्यार्थी कक्षा जीरो से लेकर के कक्षा बारह तक पढ़ते हैं, तो उन्हीं के लिए ही यह योजना है। और इस योजना का उद्देश्य क्या है? इस योजना का उद्देश्य है कि वर्ष 2030 तक गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्राप्त करना, जो स्कूली बच्चे हैं उनको गुणवत्तापूर्ण यानी जो क्वालिटी वाली एजुकेशन है उसको वो प्रदान करें। जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की पहली महिला निदेशक कौन बनी है? तो इसकी फर्स्ट वुमेन डायरेक्टर कौन बनी है? तो इनका नाम है Dhriti Banerjee. Zoological survey of India और इसकी स्थापना कब हुई थी? ये जो संस्थान है इसकी स्थापना 1916 में हुई थी और आप देख सकते हो 1916 से लगभग 100 साल हो गए हैं, 100 साल से भी ज़्यादा वर्ष हो गए हैं और 100 साल के बाद में इसकी पहली महिला निदेशक बनी है और उनका नाम क्या है? धृति बनर्जी।
चलिए अब हम जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के बारे में जान लेते हैं। तो आप यहाँ पर देखिए, इसकी स्थापना 1 जुलाई 1916 में हुई थी और इसका मुख्यालय कोलकाता में स्थित है और इसकी निदेशक कौन बनी है? धरती बनर्जी। अनुपालन सूचना पोर्टल किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो अनुपालन सूचना पोर्टल, पोर्टल का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है वेबसाइट। तो यह वेबसाइट किसके द्वारा लॉन्च की गई है? यह लॉन्च की गई है केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड। तो इसमें हम केवल इसके बारे में और जान लेते हैं। तो इसका जो मुख्यालय है केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड, इसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? इसका मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है और इसकी स्थापना 1964 में हुई थी। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलकर क्या रखा जाएगा? तो आप यहाँ पर देख सकते हो, ये हैं पीएम मोदी और इन्होंने हाल ही में घोषणा की है कि जो राजीव गांधी हैं उनके नाम पर जो पुरस्कार दिया जाता है राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, उसका नाम बदल करके मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार रख दिया जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हो, ये हैं हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद। और अगर हम इस पुरस्कार की बात करें, ये जो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार है, इसमें इसमें 25 लाख रुपए प्रदान किए जाते हैं और इसका और इसकी जो शुरुआत है वो कब की गई थी? इसकी शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर के उन्नीस सौ बानवे के बीच में की गई थी। ट्राईफेड ट्राईफेड ने 6 अगस्त को अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? तो ट्राईफेड ने 6 अगस्त को अपना चौंतीसवां स्थापना दिवस मनाया है। ट्राईफेड, देखो जो लोग जंगलों में रहते हैं, जिनको हम आदिवासी लोग कहते हैं, या जो लोग जनजातियों में रहते हैं, तो उनके द्वारा इस तरह के कुछ उत्पाद बनाए जाते हैं। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर लिखा है पहाड़ी हनी, यहाँ पर क्या लिखा है? पहाड़ी हनी। और ये इस तरह के कुछ यहाँ बर्तन भी हैं और यहाँ पर इस तरह की कुछ साड़ियाँ भी हैं। तो इनके द्वारा इस तरह के कुछ उत्पाद बनाए जाते हैं। और ये जो ट्राईफेड है, यह क्या करता है? यह इन उत्पादों का प्रमोशन करता है, इन उत्पादों की यह मार्केटिंग करता है कि जो आदिवासी लोग हैं वो इन उत्पादों को किस तरह से बेच पाएँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हो, ये हैं इनके कुछ उत्पाद। चलिए मैं आपको ट्राईफेड के बारे में बता देता हूँ। तो आप इसकी जो फुल फॉर्म है आप यहाँ पर देख सकते हो। इसकी स्थापना उन्नीस सौ सतासी में हुई थी और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। शंकर सुब्रमण्यम किस खेल से संबंधित है जिनका हाल ही में निधन हो गया है? तो आप यहाँ पर देख सकते हो, ये है शंकर सुब्रमण्यम जो फुटबॉल से संबंधित है और इन्होंने फुटबॉल के क्षेत्र में अपना योगदान दिया है। और ये और ये 1956 और 1960 के ओलंपिक में खेले हैं भारत के लिए और ये गोलकीपर थे।
श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट ने कब से श्रद्धालुओं के लिए राम मंदिर में आराध्य रामलला के दर्शन के लिए अनुमति दे दी है? तो जो राम जन्मभूमि है, जो राम मंदिर है, वहाँ पर वो कब से स्टार्ट होने वाला है? वो स्टार्ट होने वाला है, इसकी आप यहाँ पर देख सकते हो, वो स्टार्ट होने वाला है दिसंबर 2023 से। तो जो श्रद्धालु हैं वो वहाँ पर 2023 में जाकर के, दिसंबर 2023 में जाकर के वो वहाँ पर श्री राम जी के दर्शन कर सकते हैं। तो जैसे कि यह दिसंबर 2023 से ओपन होने वाले हैं, लेकिन ये जो प्रोजेक्ट है यह 2025 में समाप्त हो जाएगा। और इसमें जो लागत आने वाली है वो कितनी है? 900 से लेकर के 1000 करोड़। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। Thanks for watching the video. कल मिलते हैं आपसे।